Friends, welcome to my vinita super classes. आज हम लोग बिहार बोर्ड के क्लास आठ के हिंदी में पार्ट दो का प्रश्न उत्तर देखते हैं। पाठ का नाम है ईदगाह। इससे पहले कि आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे हमारे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और हाँ, अगर अभी तक आप लोगों ने पहले पाठ का प्रश्न उत्तर नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन लिंक दे दिए हैं, आप लोग वहाँ जाकर देख सकते हैं। आइए हम लोग पहला प्रश्न देख लेते हैं। ईद के दिन अमीना क्यों उदास थी? हम लोग उत्तर देख लेते हैं। ईद के दिन भी अमीना इसलिए उदास थी क्योंकि उसके घर खाना पकाने के लिए एक दाना भी नहीं था, जबकि दूसरों के यहाँ ईद अच्छे से मनाई जा रही थी। हम लोग दूसरा प्रश्न देख लेते हैं। हामिद मिठाई या खिलौने के बदले चिमटा पसंद करता है क्यों? हम लोग उत्तर देख लेते हैं। हामिद मिठाई या खिलौने के बदले चिमटा इसलिए पसंद करता है क्योंकि रोटी बनाते वक्त उसकी दादी के हाथ जल जाता था। उसने सोचा मिठाइयों से केवल जिह्वा के स्वाद आता है जो क्षण भर के लिए होता है। खिलौने भी मिट्टी के बने हैं जिस पर पानी पड़ते ही रंग उड़ जाएंगे, ठोकर लगते ही टूट फूट जाएंगे, लेकिन चिमटा न कभी टूटेगा न कभी फूटेगा। यह दादी को काम आएगा। दादी को रोटी सेकने के समय उंगलियां नहीं जलेगी। यह बहुत उपयोगी है। यह सब बातें सोचकर हामिद चिमटा ही पसंद करता है। हम लोग प्रश्न तीसरा देखते हैं। मेला जाने से पहले हामिद दादी से क्या कहता है? हम लोग उत्तर देखते हैं। मेला जाने से पहले हामिद दादी से कहता है, तुम डरना नहीं अम्मा, सबसे पहले आऊँगा, बिल्कुल न डरना। हम लोग प्रश्न चौथा देख लेते हैं। मेले में चिमटा खरीदने से पहले हामिद के मन में कौन कौन से विचार आए, वर्णन कीजिए। हम लोग उत्तर देख लेते हैं। हम लोग उत्तर देखते हैं। मेला में चिमटा खरीदने से पहले हामिद के मन में एक वयस्क की तरह विचार आया। वह सोचा कि क्यों न ले, हर एक दाम दो पैसे के हैं, खिलौने लेकर वह क्या करेगा, ये दो दिन में टूट जाएंगे। मिट्टी के खिलौने पानी पड़ा तो सारा रंग धुल जाएगा, ऐसे खिलौने लेकर वह क्या करेगा। लोहे की दुकान पर जाता है तो चिमटा देखते ही वह विचारने लगता है, दादी के पास नहीं है। तवे से रोटियां उतारते समय उसके हाथ की उंगलियां जल जाती हैं। अगर लेकर दादी के पास जाएगा तो दादी बहुत खुश होगी, उनकी उंगलियां जलेंगी नहीं। खिलौने लेने से व्यर्थ में पैसा खर्च हो जाएंगे। हम लोग प्रश्न पांचवा देख लेते हैं। हामिद ने चिमटे हामिद ने चिमटे को किन किन रूपों में उपयोग करने की बात कही है? हम लोग उत्तर देते हैं, हामिद ने चिमटे को बंदूक, फकीरों के चिमटे, मंजीरे तथा खिलौने को दम निकालने वाला हथियार के रूप में उपयोग करने की बात कही है। हम लोग प्रश्न छठा देख लेते हैं।
ईदगाह की कहानी आपको कैसी लगी, इसकी मुख्य विशेषताएं बताइए। हम लोग उत्तर देखते हैं, ईदगाह की कहानी हमें अत्यंत रोचक एवं प्रेरणादायक लगी। इसकी मुख्य विशेषताएं निम्नलिखित हैं। पहला, कहानी बाल मनोविज्ञान पर आधारित है। दूसरा, अभावग्रस्त बच्चे वयस्क तरह कैसे सोचते हैं। चुनौतियां बच्चे को परिपक्व बनाती है। कहानी मुहावरों के द्वारा रोचक बनाया गया है। कहानी में जटिल शब्दों का प्रयोग नहीं किया गया है। कहानी सुखांत है। यह कहानी बच्चे को प्रेरणा देने वाला है। यह कहानी बच्चे को अच्छी सीख देने वाली है। आइए हम लोग अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। चिमटा देखकर अमीना के मन में कैसा भाव जगा? हम लोग उत्तर देखते हैं, चिमटा देखकर अमीना के मन में दो प्रकार से भाव जगे। पहले हम लोग पहला भाव देखते हैं, लड़का कितना बेसमझ है, न कुछ खाया न कुछ पिया और न कोई खेलने का खिलौना लाया, यह चिमटा क्यों ले आया। लेकिन जब हामिद ने कहा तुम्हारी उंगलियों तवे से जल जाती थी इसलिए मैंने इसे ले लिया, तो दादी का भाव बदल गए। और दूसरा भाव में दादी सोचती है, दूसरे भाव में दादी सोची हामिद में कितना त्याग, सद्भाव और विवेक है, बच्चे को मिठाई खाते देख अवश्य ललचाया होगा, लेकिन बुढ़िया दादी का ख्याल बना रहा। हम लोग प्रश्न आठवां देख लेते हैं। ईदगाह की कहानी की प्रमुख विशेषताएं बताइए। हम लोग उत्तर ईदगाह कहानी की विशेषताएं से भरी है। इसमें क देख लेते हैं, कहानी बाल मनोविज्ञान पर आधारित है। कहानी में अभावग्रस्त वन्य को वयस्क की तरह सोच पैदा किया गया है। ग देख लेते हैं, कहानी में बताया गया है कि चुनौतियां बच्चों को परिपक्व मति वाला बना देता है। कहानी रोचक एवं सुखांत है। कहानी को सरल मुहावरे के द्वारा मार्मिक बनाया गया है तथा जटिल शब्दों का प्रयोग नहीं किया गया है। हम लोग प्रश्न नौवां देख लेते हैं। निम्नलिखित अनुच्छेद को पढ़िए। निम्नलिखित अनुच्छेद को पढ़िए और इसके आधार पर दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ये अनुच्छेद आप लोगों की किताब में है। नमाज खत्म हुई, लोग आपस में कुछ अनुच्छेद दिया हुआ है। इसके आगे अनुच्छेद समाप्त होता है। खिलौने लेकर वहाँ क्या करेगा, इसमें इस अनुच्छेद से प्रश्न बढ़ रहा है। पहला प्रश्न है, नमाज खत्म होने के बाद लोग क्या कर रहे थे? इसका उत्तर होगा परस्पर एक दूसरे से गले मिल रहे थे। ख है, दुकानों से में किस किस तरह के खिलौने थे? हम इसका उत्तर होगा दुकानों में तरह तरह के खिलौने थे। खाकी वर्दी एवं लाल पगड़ी वाला सिपाही जो बंदूक कंधे पर लिए गुजरिया, राजा, वकील, काला चोंगा और सफ़ेद अंकन पहने एक हाथ में कानून किताब रखे हुए धोबिन साधु कमर में मशक लटकाए हुए भिश्ती इत्यादि अनेक रंग बिरंग खिलौने थे।
हम लोग आगे देख लेते हैं। ग, वे खिलौने किस चीज़ के बने थे? इसका उत्तर है वे खिलौने मिट्टी के बने थे। हम लोग घ देखते हैं। महमूद, मोहसिन और नूर ने कौन कौन से खिलौने खरीदे? हम लोग उत्तर देखते हैं, मोहम्मद ने सिपाही खरीदा, मोहसिन ने भिश्ती खरीदी और नूर ने वकील को खरीदा। हम लोग अंगे देखते हैं, परिच्छेद में सिपाही, भिश्ती और वकील के हुलिये का वर्णन किया गया है। इसी प्रकार आप राजा और साधु के हुलिये का वर्णन कीजिए। हम लोग उत्तर देखते हैं, राजा अनेक रंग के पोशाक पहने, सिर पर सोने के मुकुट धारण किए हुए, कमर में तलवार लटका हुआ और साधु के हुलिये बड़ी बड़ी दाढ़ी मूछें जनेऊ पहने हुए, हाथ में कमंडल और ललाट पर चंदन की रेखाएं। हम लोग आगे देख लेते हैं। अनुच्छेद में आए विशेषण शब्दों को छांटकर लिखिए। हम लोग उत्तर देखते हैं, पाठ में आए कुछ विशेषण शब्द निम्नलिखित है। पहला इसमें विशेषण शब्द ज़्यादा, अनगिनत, गरीब, दुबला पतला, गत, बूढ़ी, अभागिन, पक्का, ललचाई, नया, हजारों, पड़ोस, अच्छा, शान, बहादुर, खूबसूरत, रुस्तम, हिंद, अपराधी, मूक, बुक, कितना, बढ़िया, बड़ी बड़ी इत्यादि। हम लोग अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, वर्दी और पोथा के समानार्थी लिखिए। हम लोग उत्तर देख लेते हैं, वर्दी का समानार्थी शब्द पोशाक और पोथा का समानार्थी शब्द हमारा जो है कि किताब है। प्यारे बच्चे, वीडियो पसंद है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। आपका लाइक करना ही हमारे मेहनत का फल है। जय हिंद, जय भारत।